मुझसे दूर कहीं ना जा बस यही।
Hey guys welcome back to my channel Rupali lifestyle blog. तो गाइस आज मैं अपनी वीडियो में शेयर करने वाली हूँ वो थ्री प्रोडक्ट जो मैंने Purplle से मंगवाए थे। तो मैंने कहा था कि आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि ये प्रोडक्ट कैसा है, ये फाउंडेशन कैसा है गाइस। तो मैंने आज फुल मेकअप किया है उसी तीनों प्रोडक्ट से। तो गाइस वीडियो में बने रहिएगा, पूरा अंत तक देखिएगा मैंने अपना मेकअप कैसे किया, मेरा मेकअप का फुल ट्यूटोरियल मैंने अपनी इस वीडियो में शेयर किया है आप लोग के साथ। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलते हैं ज़्यादा देरी ना करते हुए।
तो फर्स्ट मैं यूज़ करूँगी वो है गाइस मेरा मॉइस्चराइज़र। अच्छी तरह से मसाज कर लेना है। फिर मैं यूज़ करूँगी NYBea का फाउंडेशन। ये आपको ज़्यादा नहीं लेना है, बस दो ही स्ट्रोक काफ़ी है अगर आप लाइट मेकअप करना चाहते हैं। अगर हेवी मेकअप करना चाहते हैं तो आप फिर भी ज़्यादा ना लें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये दो ही स्ट्रोक में मेरे फेस पे काम कर गया है, बहुत अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो गया मेरी स्मूथली मेरे फेस पे, जैसा कि देख सकते हैं आप लोग। और इस तरह से मैंने अच्छी तरह से इसे ब्लेंड कर लिया है। ये बहुत ही अच्छा फेस पे ग्लो देगा आपको क्योंकि इसमें आ, तीन चीज़ें मिक्स है गाइस। एक है सीरम, प्राइमर और फाउंडेशन। तीनों चीज़ों का मिक्स करके ये फाउंडेशन बना है। तो अब मैं यूज़ करूँगी कंसीलर। कंसीलर को आपको जहाँ जहाँ पे आपके कोई डार्क स्पॉट है या फिर कुछ ऐसा है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं और इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है अपनी फेस पे, जैसे मैं कर रही हूँ। आपके आईज़ पे, आपके चिक्स पे, आपके अच्छी तरह से। तो अब मैं यूज़ करूँ तो अब मैं यूज़ करूँगी कॉन्टोर। तो इस तरह करके अगर आपको समझ में नहीं आता है कि मैं कहाँ से यूज़ करूँ तो इस तरह करके अपनी उंगलियों की हेल्प से कर सकते हैं। तो मैंने तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैं कहाँ कहाँ इसे यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह करके यूज़ कर लेना है और इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। मैंने इसे फ़्लिपकार्ट से लिया है। ये बहुत ही अच्छा काउंटर है, बहुत ही अच्छी तरह से मैंने इसे कर लिया है और ये एकदम फेस पे जैसे अब्जॉर्ब हो जाए अच्छी तरह से, उस तरह हमें ब्लेंड कर लेना होगा। तो अब मैं थोड़ा सा लूज़ पाउडर लूँगी ताकि इसे सेट कर सकूँ। तो इस तरह करके हमें शेड कर लेना है अपनी फेस पे पाउडर से।
अब मैं अप्लाई करूँगी मेरे फेस पे, वो है ब्लशर। तो देख सकते हैं मैंने कौन सा कलर चूज़ किया है। तो इसे भी आप नहीं आता है आपको अच्छी तरह से तो इसे भी अपनी उंगलियों के हेल्प से इसे अप्लाई कर लेना है अच्छी तरह से। ये ट्रिक बहुत ही अच्छा काम आता है। मैंने ये यूट्यूब से ही सीखा है।
तो अब मैं यूज़ करूँगी मार्स का मस्करा। तो मैंने आज आईब्रो सेट नहीं किया तो मैंने इसे लाइट मेकअप के लिए थोड़ा थोड़ा लगा लेना है और इसे अपने आई लैशेस पे भी लगा लेना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा के लिए। तो गाइस मैंने अप्लाई कर लिया। अब मैं अप्लाई करूँगी काजल, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। फिर आईब्रो ब्रश से आईब्रो को थोड़ा सेट कर लेना है। तो उसके बाद मैं अपनी ब्रश के हेल्प से थोड़ा स्मच कर लूँगी अपनी काजल को, ताकि ये फैले ना। तो इस तरह से स्मच कर लिया है आई शेडो आई शेडो से। अब मैं अप्लाई करूँगी मेरा फेवरेट ऑल टाइम ये है हाइलाइटर। तो इसे अपने आई के पास लगा लूँगी थोड़ा थोड़ा करके। ये बहुत ही अच्छा लुक देता है। और फिर मैं अप्लाई करूँगी अपर चिक्स पे। सो, अब मैं अप्लाई करूँगी मेरा फेवरेट लिपस्टिक जो कि अभी अभी हुआ है, पहले नहीं था, तो मैंने इसे ख़रीदने के बाद ये मेरा फेवरेट हो हो चुका है। तो इसे अप्लाई कर रही हूँ मेरे लिप्स पे। ये बहुत ही स्मूथली मेरे लिप्स को सॉफ्ट बनाए रखता है, बिल्कुल भी सूखता नहीं है। एकदम ऐसा महसूस होता है जैसे ये मैट का नहीं, ऐसे ही नॉर्मल लिपस्टिक हो, लेकिन ये मैट का लिपस्टिक है बहुत ही अच्छा।
तो जैसा कि देख रहे हैं आप लोग, मैंने आ, साड़ी वेयर कर लिया है और ये है Streax Hair Serum जो जो कि मैं अपने बालों में अप्लाई करूँगी।
तो इसे दो ही स्ट्रोक लेना है, बहुत ही अच्छा हो जाता है। दो ही स्ट्रोक में काफ़ी है अपने बालों को, अपने बालों के लेंथ के हिसाब से लेना है आपको। तो मैंने दो ही स्ट्रोक लिया है क्योंकि मेरे बालों की लेंथ थोड़ा कम है, तो इसलिए ये मेरे दो ही स्ट्रोक में हो जाएगा। तो इस तरह करके अपने बालों में लगा लेना है, पूरे बालों में, अपने स्कैल्प में नहीं लगाना है। तो और ये देख सकते हैं मैं स्ट्रेट करने के लिए रेडी हूँ। मैंने स्ट्रेटनर को हीट करने के लिए रख दिया था। अब मैं पूरी बालों को स्ट्रेट कर लूँगी। तो अपने बालों को कॉम कर लेना है और बालों को अलग-अलग सेक्शन में बांट देना है ताकि ये अच्छी तरह से हो सके, अच्छी तरह से स्ट्रेट कर सकूँ मैं, आसान हूँ करने के लिए। तो इस तरह से अलग-अलग सेक्शन कर लेना है और फिर अपने बालों को स्ट्रेट करना है। तो गाइस देख सकते हैं एक तरफ नहीं हुआ है और एक तरफ पूरी तरह हो गया है। तो इसी तरह हमें दोनों तरफ अच्छी तरह से कर लेना है। तो देख सकते हैं गाइस मैं फुल रेडी हो गई हूँ।
मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यहीं कहीं रह जा, मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या, मुझसे दूर कहीं।